क्यूशन है यहाँ पर एक ग्रूप ओप प्लांट और एनिमल विद सिमिलर ट्रेट ओफ एनी रेंग इस इन में से कौन सा जो है समाल रेंग समाल ट्रेट नहीं समाल लक्षण का एक रेंग है तो जब हम रेंगिंग करते हैं तो हम सबसे पहले लिखते हैं उसके अंदर किंग किंगडम ठीक है सबसे पहले हम क्या लिखते हैं किंगडम लिखते हैं ठीक है फिर उसके बाद हम लिखते हैं यहाँ पर डिवीजन के बाद में डिवीजन लिखा जाता है ठीक है डिवीजन के बाद हम लिखते हैं यहाँ पर क्लास क्लास ओर्डर ठीक है ओर्डर इस तरह स लिखते हैं फेमिली और फेमिली के बाद हम लिखते हैं यहाँ पर जीनस जीनस और जीनस के बाद हम लिखते हैं इस पीसीज तो इस तरह से हम ओर्डरिंग करते हैं मतलब रेंकिंग देते हैं किसी भी और्गनिजम का जब हम क्लासिफिकेशन करते हैं तो इस तरह से हम क्या कर एक family rank है, genus rank है और species भी एक rank है, तो हम किसी भी organism का अगर इसके अंदर characterization करते हैं, classification करते हैं, तो उनके अंदर particular similar traits देखे जाते हैं, तो जो question है हमारा है कि वो सबसे ज़्यादा किसम होगी, एक group, ऐसा group जिसके अंदर similar traits behavior हो, for example, order की अगर हम बात करें, तो दो species का जो order same है, उनके अंदर similar character भी क्या होगे, same ही होगे, ठीक है ला, दो, इसी प्रकार से दो family है, एक ही family के दो species है, और उन दो species का जो character होगा, वो भी क्या होगा, same ही होगा, तो इन सब में हमें क्या मिलेंगे, same same character मिलेंगे, ठीक है, दो organism है, और उनका genus same है, तो उनके अंदर character भी क्या होगे, same होगे, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखें, तो species हो गया, genus हो गया, order हो गया, इसमें सब में हमें बहुत ही ज़्यादा similar traits मिलेंगे, लेकिन अब option हमारे पास में चार है, दिये गये हमें, और इसमें से जो चार ओप्शन है, उनमें से तीन को तो हम समझ सकते हैं, कि species के अंदर दो species है, उनके अंदर जो character होगे, वो same होगे, किसी भी इस species क्या होता है, इस species होता है, group of population, इस species को हम क्या बोलते हैं, group of population बोलते हैं, ठीके, अब दो organism के बीच में जो character होगे, वो same होगे, दो human same same होगे, human के बात करे हम यहाँ पर, मानों के बात करे हैं, तो human same same होगा, ठीके, इसका genus भी same होगा, उसकी character भी same होगे, इसका order भी तो उसकी चरेक्टर भी सेम होगा, लेकिन अब इनको हम एक ही सब्द से हमें denote करना पड़ेगा यहाँ पर ठीक है, एक group of plant, यह बात है, एक plant का group है, अभी हमने क्या का, group of population, जैसे की plant की population, या फिर animal की population, for example, human की population, ठीक है, उन में similar traits, any ranking is, similar traits क्या है, ठीक है, तो इसके लिए, इन सब्द के लिए हम केवल एक सब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं, और वो जो सब्दे, वो क्या है, taxon, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो option हो जाएगा, right, वो क्या हो जाएगा, taxon हो जाएगा, क्योंकि हम similar character, जैसे की similar plant है, तो उसकी species भी similar होगी, तो character भी similar ही होगी, ठीक है, और बहु अचरमी से कहा जाता है, taxa, कहा जाता है, taxa, ठीक है, अब यहाँ पर हम देखें, तो kingdom भी एक taxon है, तो kingdom भी एक क्या है, taxon है, इसी तरह division भी एक taxon हो गया, class भी हमारा taxon हो गया, order भी हमारा क्या हो गया, taxon हो गया, family भी क्या हो गया, taxon हो गया, genus, taxon, species भी, taxon, तो यह जो टेक्सवान सब्ध हम किसी के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं तो उनके जो गरूप होंगे उन गरूप में जो भी पॉपूलेशन होगी और जो भी और अर्गनेज्म होगे उनके जो ट्रेट्स होंगे वो क्या होगए सिमिलर होगे तो यहाँ पर हमें यह चूज करना है कि वास्तिक्ता में आंसर कौन सा से होना चीए तो हम यह जो species, genus, order के लिए जो सब इस्तेमाल करते हैं वो क्या आता है? टेक्सोन आता है तो यहाँ पर हमारा जो answer होगा राइट आंसर वो क्या होगा भई? वो होगा टेक्सोन ठीक है? तो ध्यार लखना है हमें यह थेंक्यू